जैसे ही Weiyoung को रियलाइज होता है कि तुबाजुन उसका दुश्मन है तो वो उससे दूर रहने की कोशिश करती है। तभी प्रिंस हान और प्रिंस यू भी वहां आते हैं, जो सभी मिलकर एक गेम खेलने का डिसाइड करते हैं। प्रिंसेस डी भी वहां लड़कों के कपड़े पहनकर आती है, जो मिंदे को कंफ्यूज करने के लिए प्रिंस होने की एक्टिंग करती है। सभी को हम आर्चरी कंपटीशन में देखते हैं। प्रिंस हान जो कि तुबाजुन के अंकल है और तुबाजुन दोनों भी कम्पीट करते हैं। तुबाजुन की आर्चरी स्किल्स प्रिंस हान से भी बेहतर होती हैं। तभी गलती से एक तीर आकर Weiyoung को लगने ही वाला होता है, जिसे मिंदे रोक देता है और उसकी आर्चरी स्किल्स देख प्रिंस हान उसे अपने यहाँ इंपीरियल गार्ड के लिए अपॉइंट करता है, जिसके लिए मिंदे भी मान जाता है और प्रिंसेस की गलतफहमी भी दूर हो जाती है। वो सबको एक नया गेम खेलने के लिए बोलती है, जिसमें दो लोगों के एक एक हाथ को बांधकर रखा होगा और उन्हें बाल्टी में तीर फेंकने होंगे, जहां पर हमें सबकी पेयरिंग्स दिखाई जाती हैं। Weiyoung और तुबाजुन दोनों साथ में होते हैं, मगर वो जानबूझकर उसे इग्नोर कर वहां से चली जाती है। तुबाजुन भी उसके पीछे पीछे जाता है। इधर ये लोग अपना गेम कंटिन्यू रखते हैं। चांगरू तुबायू के साथ काफी खुश लग रही थी। Weiyoung भी बीमारी का बहाना कर वहां से चली जाती है और यहाँ प्रिंसेस डी और मिंदे बिल्कुल बच्चों की तरह लड़ने लगते हैं, जिसके बाद चांगले भी तुबाजुन से अकेले में मिलती हैं, जहाँ पर वो उससे Weiyoung के बारे में भी बात करती है कि आखिर वो उसे कैसे जानते हैं। बाद में तुबाजुन भी अपनी माँ का बहाना कर वहाँ से चला जाता है। Weiyoung घर आकर उसी फैन को देखती है जो कि तुबाजुन का था, जो उस दिन वो अपने साथ ले जाना भूल गया था, जिसे फिर उसने अपने पास ही रख लिया उसकी याद के तौर पर। लेकिन फिर वो अपने बदले को याद कर उससे प्यार ना करने का डिसाइड करती है। तभी Weiyoung की दोनों मेड्स भी वहां आकर उसे चिढ़ाने लगती है कि आपका सेवियर तो प्रिंस गेयोंग निकला। वो उससे तुबाजुन के करीब जाकर उससे शादी करने के लिए भी कहती है, लेकिन Weiyoung दोनों को भी डांटती है कि आज के बाद वो उसके सामने तुबाजुन का जिक्र ना करें। Chiyun Rou यहाँ जेड पेंडेंट के बारे में बात करती है कि कंसर्ट गलत नहीं हो सकती, अगर ये पेंडेंट नकली है तो इसका मतलब लाइंग प्रिंसेस अभी भी जिंदा है। मिंदे की मॉम उसकी जॉब लगने पर काफी खुश थी। तभी Weiyoung भी वहाँ आती है। आंट जू नोटिस करती है कि उनका शाय बेटा जो अक्सर किसी से बात तक नहीं करता, वो Weiyoung के अराउंड काफी कंफर्टेबल फील करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि चांगले जो तुबाजुन और Weiyoung को करीब देख काफी जल भुन चुकी थी, वो उसे अपनी औकात दिखाते हुए अपने हद में रहने के लिए कहती है। किंग फेंग भी वहां आता है जो उसे ऐसे लोगों पर अपनी एनर्जी वेस्ट करने से मना करता है। तभी उसके पास एक स्क्रोल आता है जिसमें लाइंग princess का पोर्ट्रेट था। Weiyoung भी वहां मौजूद थी। चांगले जो कि princess को देखना चाहती थी मगर Weiyoung उसे रोकने की कोशिश करती है। दोनों की ऐसी झड़प देख मिंगफेंग स्क्रोल को बाद में देखने का डिसाइड करता है और उसे अपने कमरे में रखवा देता है। चांगले जो कि तुबाजुन को अपना बनाना चाहती थी लेकिन Weiyoung उनके बीच आ रही थी, इसीलिए वो दोनों मिलकर एक प्लान बनाते हैं। जिसके बाद मिंग फेंग Weiyoung की मेड जियान को अप्रोच करता है उसे अपने प्यार के जाल में फंसाने के लिए, ताकि वो Weiyoung की पल पल की खबरें उन्हें लाकर दे सके। इसी बीच Weiyoung उस पोर्ट्रेट को चुराने आती है जो जल्दी जल्दी में किसी को आता हुआ देख अपनी पोर्ट्रेट पर पेंट डाल देती है। लेकिन मिनफेंग जान जाता है कि जरूर यहाँ कोई ना कोई है और जैसे ही वो उसे पकड़ने जाता है तभी वहाँ कोई और असैसिन आकर उस पर हमला कर देता है। दोनों में भी फाइट होने लगती है। वो असैसिन उसे चकमा देकर वहाँ से भागने लगता है। तभी Weiyoung वहाँ आकर उस असैसिन को बचा लेती है क्योंकि वो उसकी तलवार देख पहचान गई थी कि ये उसकी बॉडीगार्ड जुनताओ ही है। तभी मिंग फेंग भी सभी कमरों की तलाशी लेते हुए वहां पहुंच जाता है। Weiyoung जो उसे अपने कमरे में छुपाई हुई थी मगर उनके जाते ही जियान उसे बता देती है कि कमरे में कोई छुपा हुआ है। तभी मिंग फेंग भी कमरे में आता है और उस असैसिन को पकड़ लेता है। Weiyoung उसे बचाने के लिए अपने आप को होस्टेज बनाने के लिए कहती है, जिसके बाद जुनताओ भी बिल्कुल वैसा ही करते हुए वहां से बचकर भाग निकलने में सफल हो जाती है। लेकिन मिंग फेंग उसे अपने कमरे में छुपाने के लिए उन दोनों मेट्स को सजा देने लगता है, जिससे Weiyoung उन्हें बचाते हुए खुद भी चोट खा लेती है। I hope कि ये देखकर तो कम से कम उस जियान को अकल आ जाए। जिसके बाद Weiyoung की माँ भी उससे मिलने आती है, जहाँ वो उसके हाथ पर वो बर्थ मार्क देख लेती है जो उनकी बेटी Weiyoung के हाथ पर कभी भी नहीं था। और यहाँ मिंग फेंग फिर से जियान को अपनी बातों में फंसाकर उसे मना ही लेता है। ये जियान का ना कुछ नहीं हो सकता। Weiyoung की माँ कमरे में आकर उसी बर्थ मार्क के बारे में सोचने लगती है। Chiyun Rou चांगशी के उस निशान को देख लेती है जो अब काफी हद तक हील हो चुका था, जिसे देख वो समझ जाती है कि उन्हें अब उस पर यकीन नहीं रहा और इसीलिए उन पर अपना यकीन बनाए रखने के लिए वो उसे तुबायु के करीब लाने की बात करती है। यही बात चांगशी चांगरू को भी बता देती है। Weiyoung भी अपनी माँ से मिलने आती है। तभी उसकी मॉम नोटिस करती है कि Weiyoung के कान के पीछे एक बर्थ मार्क था मगर अब वो उसके पास नहीं है, जिसे देख वो कंफ्यूज हो जाती है। हमें यहाँ पैलेस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर पहली बार हम वेई एम्परर को देखते हैं। उनके राज्य में बाढ़ आ चुकी थी जिस वजह से आसपास के गांव को काफी नुकसान भी हुआ था और इसी सब के लिए वो एक सॉल्यूशन निकालने का सोचते हैं, लेकिन एम्परर को किसी का भी सुझाव पसंद नहीं आता, इसीलिए वो ये ऐलान करते हैं कि जो भी सबसे बेस्ट डिजास्टर रिलीफ प्लान को लेकर आएगा उसे एक इनाम दिया जाएगा।
इधर Weiyoung जुनताओ को ढूंढने के लिए घर से बाहर निकलती है और वो अपनी मेट्स को भी इस बारे में किसी को भी ना बताने के लिए कहती है, लेकिन जियान ये खबर मिंगफेंग तक पहुंचा देती है। Weiyoung भी यहाँ भेस बदलकर जुनताओ को ढूंढने लगती है, जहाँ वो देखती है कि बाढ़ की वजह से कुछ लोग गरीबी के मारे दर दर भटक रहे हैं, जबकि राजा ने उनके लिए खाने की व्यवस्था भी की हुई थी, लेकिन कुछ भ्रष्ट ऑफिसर अपने फायदे के चलते वो मदद आम जनता तक पहुंचने नहीं देते। मगर तभी तुबाजुन वहां आकर उन सबकी मदद करता है, जिसे Weiyoung भी देखती है। जियान की खबर मिलते ही चांगले भी उसके बारे में पता लगाने के लिए वहां पहुंच जाती है, जहां Weiyoung भी ठहरी हुई है। तुबाजुन Weiyoung से यहाँ आने की वजह पूछता है, लेकिन Weiyoung उसे अपने काम से काम रखने के लिए कहकर वहाँ से जाने लगती है, तो तुबाजुन उसे रोकने के लिए चोट लगने का बहाना करता है। लेकिन Weiyoung को उसके नाटक के बारे में पता चलते ही वो उसे लायर कहकर वहाँ से चली जाती है। चांगले भी Weiyoung को वहाँ ना पाकर उसे हर तरफ ढूंढने लगती है, मगर तभी Weiyoung भी वहाँ तक पहुँच जाती है और बात को संभाल लेती है ये कहकर कि वो अपने फैमिली के लिए यहाँ प्रेयर करने आई थी, उसे कोई भी डिस्टरबेंस ना हो इसीलिए इस बारे में उसने किसी को भी कुछ नहीं बताया। Weiyoung भी उससे यहाँ आने की वजह पूछती है, जिस पर चांगले भी झूठ बोल देती है कि वो भी यहाँ प्रेयर करने आई थी। Weiyoung के बारे में पता चलते ही तुबाजुन भी उससे मिलने वही उसके पीछे पीछे आ जाता है, लेकिन Weiyoung फिर से उसे इग्नोर कर वहाँ से जाने लगती है, जिससे उसे काफी बुरा लगता है। लेकिन चेंगदे से अपने मास्टर की ये हालत देखी नहीं जाती और वो Weiyoung से बात करने आता है। वो उसे बताता है कि तुबाजुन उसकी कितनी केयर करता है, इतना बिजी होने के बावजूद भी आपके बारे में पता चलते ही वो यहाँ आपसे मिलने आए, लेकिन फिर भी Weiyoung ऐसे दिखाती है जैसे उसे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा हो। जिसके बाद बाईजी भी उसे समझाती है कि प्रिंस गेयोंग आपको लेकर कितने सीरियस, ऊपर से उन पर राजा की तरफ से काम का इतना प्रेशर है, लेकिन फिर भी वो आपके बारे में ही सोचते हैं। तभी चांगले भी वहां आकर Weiyoung को थप्पड़ मारते हुए उसे अपनी औकात में रहने के लिए कहती है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि वो तुबाजुन के करीब जाए।